हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज बनाने जा रही हूँ Rabbit कैप। तो देखिए, इसमें हमने Rabbit की तरह ईयर बनाए हैं और इस तरह से हमने ये पीच कलर से बना के कंप्लीट किया है और न्यू बॉर्न बेबी से लेके वन ईयर के बेबी के आराम से आ जाएगा। और बड़ा कैसे बनाना है ये भी हम आपको बता देते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको सिर की गोलाई नाप लेनी है इस तरह से। थोड़ा सा इसको खींच के नापना है, जैसे कि ये साढ़े पाँच आ रहा है हमारा, तो यहाँ से आप इतना कर लीजिए। ये ग्यारह इंच जिसका सिर होगा उसके आ जाएगा। ऐसे आप नापेंगे सिर की गोलाई। आप किसी भी साइज में इसको बना सकती हैं। तो देखिए, और यहाँ से यहाँ तक की लंबाई ये देखिए, ये भी पाँच आ रही है फोल्ड करने के बाद। आप चाहें तो इसको ऐसे भी बना सकती हैं, तो ऐसे काफ़ी लंबा है ये। तो वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, यहाँ पे बासठ फंदे मैंने ले लिए हैं, चार के मल्टीपल से फंदे लिए हैं मैंने और दो प्लस किए हैं। आप अपने हिसाब से इसमें फंदे ले लें और ये जीरो से लेके करीब एक साल के बच्चे के ईजिली आ जाएगा। तो देखिए, हम फर्स्ट रो से ही इसमें डिजाइन डालना स्टार्ट कर देंगे। तो देखिए, यहाँ पे तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, एक बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, धागा पीछे करके एक बिना बुना उतारेंगे, फिर से तीन फंदे उल्टे। पूरी रो हम ऐसे ही बुनेंगे, धागा पीछे किया, तीन फंदे वापस उल्टे बुनेंगे। ये देखिए, फिर से इसको उतार लिया, वूल अपने तरफ, तीन उल्टे, पूरी रो ऐसे ही जाएगी। ये देखिए, तीन उल्टे, धागा पीछे करके एक बिना बुना उतारेंगे, फिर से तीन उल्टे, इसको उतार लिया, वूल अपने तरफ। तो लास्ट तक हम इसको ऐसे ही बुनेंगे। लास्ट तक हमने ये रो बना ली है और लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचे हैं जिनको हम उल्टा बना लेंगे। तो देखिए, अब हम पलट लेंगे और देखिए ये डिजाइन जो है दोनों तरफ से चलेगी। अब देखिए, जो उतरा हुआ फंदा है वो बीच में आना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए, इसको हम उतार लेंगे ऐसे और देखिए ये तीन उल्टे बना लेंगे ऐसे। ये देखिए, ये वाला है उतरा हुआ फंदा, इनको हम उल्टा बुनेंगे।
और धागा पीछे करके इस वाले फंदे को हम उतार लेंगे। ये देखिए, इस इतना ही ध्यान रखना है, बाकी सेम तरीके से डलेगी और दोनों तरफ से ये बनेगी। अब देखिए एक और देखिए ये उतरा वाला बीच में आना चाहिए, दो तीन, बूल को हम इधर करेंगे, इसको हम उतार लेंगे, बूल अपने तरफ, एक और देखिए ये हमने उतारा था, दो तीन, धागा पीछे, इसको अपने तरफ करके एक दो तीन। अब देखिए इसको हम उतार लेंगे, यहाँ पे एक, ये देखिए उतरा वाला फंदा है, उसको हम बुन लेंगे, दो तीन, बुन पीछे करके इसको हम उतारेंगे। इसी तरह से हम ये रो पूरा करेंगे। ये देखिए इस तरह से तो हम बना लेते हैं। ये देखिए लास्ट तक मैं आ गई हूँ बुनते हुए। तो यहाँ पे ये तीन उल्टे और धागा पीछे करके इसको उतार लेंगे। लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचा है इस, जिसको हम उल्टा बुन लेंगे। तो उल्टे तरफ से दूसरी रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए हम सीधे तरफ से यहाँ पे देखिए, अब सीधे तरफ से हम फर्स्ट रो की तरह फिर से बुनेंगे। यहाँ पे हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। अब देखिए ये वाला फंदा बीच में आ रहा है हमारा, ऐसे जो हमने उतारा था उल्टे तरफ से, तो इसको हमने बना लिया, एक इधर से बना लिया। तो वही सेम बनाएंगे हम, तीन हम उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे करके इसको हम उतार लेंगे जो हमने पहले ये इस तरह से फर्स्ट रो को रिपीट करना है आपको। ऐसे देखिए तीन उल्टे, बूल पीछे करके इसको हम उतार लेंगे। देखिए इसको उतारेंगे, धागा अपने तरफ, तीन उल्टे। बहुत ही आसान कैप है जो बिगनर भी, भी बना सकते हैं इसको, जिनको उल्टा सीधा बुनना आता है। और काफ़ी प्यारी डिजाइन डलेगी इसमें, बिल्कुल मार्केट की तरह देखने में लगेगा जैसे मार्केट से ख़रीदा है। ये देखिए तो इस तरह से हम ये रो कंप्लीट करते हैं। लास्ट तक मैं आ गई हूँ बुनते हुए। तो देखिए इसको मैं फिर से उतार रही हूँ, बूल अपने तरफ करके दो फंदे उल्टे लास्ट में। तो देखिए यहाँ पे ये रो कंप्लीट होती है। अब उल्टे तरफ से जैसे हमने दूसरी रो बुनी थी ठीक वैसे ही हम ये रो बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए इसको हम उतारेंगे, बूल अपने तरफ करके यहाँ पे तीन फंदे उल्टे, एक दो। अब देखिए ये वाला बीच में आ रहा है जो हमने इधर से उतारा है, और देखिए ये तीन, ये देखिए अब सेम पता चल जाएगा आपको, धागा पीछे करके ये वाला फंदा उतारना है जो पिछली रो में हमने उतारा था। ये देखिए अब सेम तरीके से बुनना है, ये बीच में अपने आप आ जाएगा। दो रो में ही आपको ये ध्यान रखना है डिजाइन का। ये देखिए इसको उतार लेंगे, तीन इधर से उल्टे, ये देखिए, इसको उतारेंगे ऐसे। तो ऐसे ही हम ये रो कंप्लीट करेंगे, तीन उल्टे और एक बिना बुने उतारेंगे। ये देखिए, हम इसी को रिपीट करते हुए इसकी लंबाई पूरा कर लेते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो हम ऐसे ही बनाएंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे जब ये पूरा हो जाएगा, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, हमने इसकी लंबाई को पूरा कर लिया और देखिए इतना हम ऐसे फोल्ड करेंगे तो इतना ही हम, ये देखिए इस तरह से हम आपको दिखाएंगे, यहाँ से लेके इतना। ये देखिए करीब ये छः इंच ये तैयार कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ से देखिए ये छः इंच आ रहा है इतना, और ये इस तरह से एक इंच करीब हम ये मोड़ देंगे तो ये यहाँ पे बॉर्डर सा बन के कंप्लीट हो जाएगा इस तरह से। अब देखिए हम इसके कान बनाएंगे, तो कान बनाने के लिए हम पहले दो रो सिंपल बुनेंगे। अभी तक हम डिजाइन डाल रहे थे, अब हम इधर से एक रो सीधी और उधर से एक रो उल्टी, फिर हम दिखाते हैं आपको। सभी फंदे जैसे हैं तैसे ही हम बुनेंगे, इधर से सीधा उधर से उल्टा। तो देखिए यहाँ पे दो रो हमने बना ली है, एक इधर से सीधी उधर से उल्टी। अब देखिए हमें फंदे आधे आधे करने हैं, तो इकतीस फंदे हमने इधर रखे हैं, इकतीस इधर रखे हैं। आपके पास जितने फंदे हैं आपको इसी तरीके से कर लेने हैं, आधे फंदे लेने हैं। तो देखिए अब हम यहाँ से ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे बुनने के बाद दो का एक इस तरह से। अब यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, ये देखिए। उसके बाद एक दो तीन चार पाँच ऐसे। अब यहाँ से एक दो तीन चार पाँच, दो का एक। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास चार फंदे बचे हैं, दो तीन चार। तो हमने अभी इनको ऐसे ही बुन लिया। अगली रो में हम फंदा घटाएंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भी फंदा घटाना लास्ट में है। तो यहाँ से इधर की रो हम पूरी उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे लास्ट तक। तो हम इसको बना लेते हैं। तो उल्टी रो कंप्लीट कर ली मैंने। अब देखिए यहाँ से ये दो तीन, चार, चार फंदे बुनूँगी और ये वाला फंदा देखिए ऐसे दो का एक इस तरह से। उसके बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे दो का एक। अब देखिए अभी हमारे पास यहाँ पर भी चार ही फंदे हैं, तो इनको अभी हम एक बार और ऐसे ही बुन लेंगे, उसके बाद हम घटाएंगे क्योंकि फंदे इधर कम थे। तो देखिए इसको हमने ऐसे बना लिया, उल्टी रो हम पूरा उल्टा बना लेंगे ऐसे। तो हम इसको उल्टी रो को बना लेते हैं। उल्टी रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ पे हम तीन फंदे बुनेंगे, एक एक फंदा ये कम होता जाएगा ऐसे। और देखिए दो का एक, एक, दो, तीन, ऐसे। अब देखिए एक, दो, तीन, दो का एक, एक, दो, तीन, दो का एक। अब देखिए यहाँ पे एक, दो और देखिए यहाँ पे ये इस तरह से दो का एक कर दिया लास्ट में। अब यहाँ से हम ये रो कंप्लीट कर लेंगे उल्टे तरफ से। अब देखिए हम सीधी रो पे आ गए हैं, तो यहाँ से ये दो फंदे बुने, उसके बाद ऐसे दो का एक कर दिया। अब देखिए यहाँ पे एक और ये दो का एक, ऐसे एक, दो, ऐसे दो का एक, एक, दो, दो का एक, एक और देखिए ये दो का एक, तो दो। अब यहाँ से उल्टी रो पूरा उल्टा ही हम बुन लेंगे ऐसे। देखिए ये देखिए। अब देखिए फिर से हम यहाँ पे ऐसे दो का एक कर देंगे और देखिए यहाँ पे ऐसे दो का एक, ये दो का एक, दो का एक और यहाँ पे लास्ट में भी दो का एक। तो देखिए यहाँ पे दो दो चार, दो छः, दो आठ, आठ फंदे मेरे पास ये बचे हैं जिनको मैं उल्टा बना लूँगी। ऐसे दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। ये देखिए, अब देखिए, अब देखिए इस वूल को हमने कट कर दिया और इनमें से ऐसे देखिए, ये देखिए यहाँ पे ऐसे देखिए, ये इस तरह से देखिए ये कान यहाँ पे आ जाएगा इस तरह से देखिए। अब हम इसको यहीं छोड़ देंगे अभी और यहाँ से देखिए इस मार्कर को निकाल देंगे। यहाँ से हम वूल ऐड करेंगे और सेम तरीके से हम इस साइड का भी बना लेंगे। तो हम थोड़ा सा आपको बताएंगे इसमें। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बनाने के बाद दो का एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पे दो का एक। अब देखिए इधर हमारे पास जो फंदे हैं इनको हम ऐसे ही बुन लेंगे। जब इसके बराबर आ जाएंगे तब हम यहाँ पे फिर घटाना शुरू करेंगे। देखिए अब उल्टी रो हम पूरा करेंगे। उल्टी रो मैंने कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, चार बुनने के बाद देखिए ऐसे दो का एक, एक, दो, तीन, चार, यहाँ पे दो का एक, एक, दो, तीन, चार, दो का एक, एक, दो, तीन, चार, दो का एक कर दिया। उसके बाद ये फंदे तीन ऐसे ही बुन लेंगे और लास्ट की ये इधर की रो उल्टा बुनेंगे। उल्टी रो कंप्लीट करने के बाद अब देखिए यहाँ से एक, दो और तीन, फिर दो का एक कर देंगे ऐसे, एक, दो, तीन, दो का एक, एक, दो, तीन, दो का एक, एक, दो, तीन, दो का एक, एक, दो, तीन। उल्टी रो हम पूरा बना लेंगे। अब देखिए यहाँ से हम दो फंदे बुनेंगे, फिर हम दो का एक कर देंगे। अब देखिए एक और दो, ऐसे ही सारे फंदे ये कम हो जाएंगे। एक, दो, दो का एक, एक, दो और दो का एक। अब देखिए हम यहाँ पे भी एक और ये दो का एक कर देंगे, क्योंकि इधर से भी फंदे कम होने चाहिए। तो अब उल्टी रो हम पूरा उल्टा बना लेंगे ऐसे। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से हम ऐसे एक फंदा उतार लेंगे, दो का एक कर देंगे और एक यहाँ पे बुनेंगे, दो का एक, एक बुन लेंगे, दो का एक, एक बुन लिया, दो का एक, लास्ट में भी हम दो का एक ही करेंगे। तो यहाँ पे देखिए तीन, तीन, छः, तीन, नौ फंदे मेरे पास, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ फंदे बचे हैं इसमें। इधर की रो पूरा उल्टा बुन लेंगे हम। अब देखिए इस वूल को हम कट करेंगे। अब देखिए ये फंदे भी हम ऐसे, ये देखिए ऐसे करके इसमें से ऐसे निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह से ये यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने के लिए हम पहले ये देखिए ये यहाँ से यहाँ तक सिलेंगे। पहले हम यहाँ पे एक नोट लगा देंगे ताकि ये वूल यहाँ से खुले नहीं। ये देखिए यहाँ से पकड़ लेना है ऐसे और इसको बराबर करते हुए सिल देना है। ये देखिए ऐसे ये सिल दिया। अब देखिए इस साइड का भी हमने जो यहाँ पे वूल छोड़ी थी ऊपर के साइड, उसी से हम सिल देंगे।
ये देखिए, ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा मिलाते हुए इसको भी सिल लेना है। ऐसे देखिए, अब देखिए दोनों को ऐसे यहाँ पे ज्वाइंट कर देना है, एक नॉट लगा के ऐसे देखिए। तो यहाँ पे ये ज्वाइंट हो गया। अब देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया और देखिए यहाँ पे हमने एक ये धागा लिया है इसी का और यहाँ से अब हम ऐसे देखिए इनको बांध देंगे यहाँ से। देखिए सीधे तरफ ये बंधना चाहिए यहाँ से इतना, इसको ऐसे कर देंगे यहाँ से फोल्ड ऐसे और ऐसे टाइट कर लेंगे। इनको ईयर को सेट कर देना है। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ से टाइट करके अच्छे से ऐसे नॉट लगा देनी है सीधे साइड, क्योंकि सीधे साइड यहाँ पे बटन लगा देंगे तो ये नॉट पता नहीं चलेगी। इस तरह से देखिए, और देखिए ऐसे ही हम इस साइड की यहाँ पे सिलाई कर लेंगे।